अब आस्ता चेनल से निवेदान है और आप सब भी LCD पर ध्यान देंगे और अपने अपने मोबाइल पर भी जितने लोग टीवी पर कता सुन रहे हैं वो मोबाइल पर सुनने वाले वो जो लोग कते शिवजी पर जल चड़ा हुआ नहीं पीना चाहिए उसके लिए मेरे वेदव्याजी लिख रहे हैं पेज नंबर 75 विद्धेश्वर सहीता ध्यान दखिये जो मनुष उंगली पर ध्यान देंगे जो टीवी पर चल रही है जो मनुष शिवलिंग को विधी पूर वक्त इस्नान कराकर उस इस्नान के जल का तीन बार आच्वन करता है उसके काई बाचिक और मांसिक तीनों परकार के पाप शिगर नष्ट both हो जाते हैं यह शुकृ अब अब शंकर भगवान के शिवलिंग पर चड़ा हुआ नेवेद्ध संकर भगवान के शिविलिंग पर चड़ा हुआ परसाथ खा सकते हैं की नहीं खा सकते कोई कहता है माहराज जी स्वान की योनी हो जाएगे कुत्ता बन जाओगे कोई कहेगा ये बन जाओगे कोई कहेगा वो बन जाओगे अब उसको पढ़िए पेज नंबर पिचत्तर शिव महापुरान विद्देश्वर सही था मेरी उंगली चल रही वहाँ पर ध्यान देना भगवान शिव का नेवेद्य अगरा है इस भगवान भावना को मन से निकाल दे कि शिव जी का चड़ा हुआ परसाद नहीं काया जाता ये भावना मन से निकाले शिव के नेवेद्य को देख लेने मात्र से भी सारे पाफ दो रहाते हैं खाने की तो बात ही दूसरी है अब क्या लिखा है अगली लाइन उसको खा लेने पर तो करोडो कुन अपने भीतर आ जाते हैं आए हुए शिव नेवेद्य को जो संकर का परशाद है शिव जी पे चड़ा हुआ नेवेद्य है अगर वो आपके सामने आ जाए उसको सिर जुका कर परसनता पुर्वक खा लेना चाहिए जो संकर के चड़े हुए नेवेद्य को यह कह देता है कि थोड़ी देर से खाऊंगा वो पाप में लिप्त होता चले जाता है यहां तक उसका वर्णन किया वो मनुष्य पाप में बंद जाता है इसलिए शंकर को चड़ा हुआ नेवेद्य भगवान का बसकिवन नेवेद्य का धर्शन ही जाए तो जीव कोटी-कोटी पुन्य प्राप्त कर लेता है वो शिवत्तत यह शिवत्त महापुरान है अब आज के जमाने में नएने पंथ बन गए नएने पंथ चल गए तो उन्होंने अपने को उठाने के लिए संकर जी की निंदा करदी हम किसी पंथ की पुस्तक की बात नहीं करते क्योंकि सब ने अपने अपने पंथ बनाए तो सब ने अपने अपने भाव से लिखा हम बेद व्याजी ने जो विद्धेश्वर सहीता में लिखा उस शिव महापुरान का बर्णन करते हैं जो आपने 75 नमबर पेज गीता प्रेश गोरक पुर की शिव महापुरान पुस्तक का आनंद करते हुए इस पुरान में पढ़ा विद्धेश्वर सहीता इस्मरण